नमस्कार। वेल, देखिए मार्केट्स के अंदर वॉलेटिलिटी जारी है और लास्ट दो तीन दिनों में ऊपरी लेवल से वापस से दबाव देखने को मिला है। और अगर ऐसा देखेंगे तो एक रेंज बाउंड ट्रेड हमें मार्केट्स में लास्ट कुछ दिनों में देखने को मिल रहा है। आ, तो सपोर्ट का अगर बात करें तो Nifty is having support at around 16,800, 16,600 levels. Nifty का ये नीचे में सपोर्ट लेवल है सोलह छह सौ, सोलह आठ सौ। When it comes to the resistance level, the resistance is placed at around 17,200, 17,400 levels, यानी सत्रह दो सौ, सत्रह चार सौ का रेजिस्टेंस लेवल है। तो ये जो दो ऊपर में मैंने रेजिस्टेंस लेवल दिए और जो दो मैंने नीचे में सपोर्ट लेवल दिए, इसके दायरे में भी market घूमता हुआ नजर आ रहा है। ये लेवल इधर साइड जब भी ब्रेक होगा, चाहे फिर नीचे की तरफ ब्रेक हो या फिर ऊपर की तरफ ब्रेक हो, तब हमें बड़ा मूव मार्केट्स में ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ देखने को मिलेगा। market का चाल और market का डायरेक्शन देखते हुए लगता है ब्रेकआउट ऊपर की तरफ का ही आना चाहिए, बट ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होने का वेट करें। एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चलें, डिप्स में खरीदारी कर सकते हैं, सपोर्ट लेवल्स का स्टॉप लॉस मान के चलें। और ज़्यादा concrete day to day trading के स्टॉप लॉस के लिए अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से टच में रहें। फ्यूचर्स ऑप्शंस में ट्रेडिंग करने के पहले रिस्क देखें, स्टॉप लॉस के साथ काम करें और वॉलेटिलिटी को ध्यान में रख के काम करें। जो मैंने रेजिस्टेंस लेवल बताए हैं वो टूटेंगे, उसके बाद एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ इंडेक्स में देखने को मिलेगा और फिर दिवाली तक अठारह हज़ार, अठारह हज़ार प्लस के लेवल हमें निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। When it comes to bank Nifty, thirty eight seven hundred के पास अभी बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है। Thirty eight five hundred, thirty eight three hundred ये दो अभी इमीडिएट बैंक निफ्टी के लिए नीचे में सपोर्ट है। अड़तीस तीन सौ, अड़तीस पाँच सौ ये इमीडिएट बैंक निफ्टी में नीचे में सपोर्ट का काम करेंगे। Thirty nine three hundred, thirty nine five hundred ये इमीडिएट ऊपर में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। थर्टी नाइन थ्री हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग मिलती है, ब्रेकआउट मिलता है तो चालीस हजार प्लस के लेवल बैंक निफ्टी में आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। अड़तीस तीन सौ का लेवल अगर नीचे में टूटा तो करेक्शन बढ़ेगी और फिर और profit बुकिंग देखने को मिल सकता है। मार्केट्स की वॉलेटिलिटी में बचने के लिए स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करें, स्टॉप लॉस के साथ काम करें, बिना स्टॉप लॉस के काम ना करें। जो लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं वो क्वालिटी स्टॉक्स में लोअर लेवल्स पे खरीदारी करें। ऐसा जो ऐसा जो भी कोई डिप आता है वो अच्छे स्टॉक्स में बाइंग अपॉर्चुनिटी होता है। अच्छी कंपनियां सस्ते भाव में मिलना ये संकेत होता है जब भी करेक्शन आती है, गिरावट आता है तभी। ग्लोबल मार्केट्स में अभी गिरावट है, ग्लोबल मार्केट्स में अनसर्टेनिटी है, जियोपॉलिटिकल टेंशंस जारी है, dollar इंडेक्स ऊपर में सस्टेन कर रहा है, यूएसडी आईएनआर में वीकनेस देखने को मिल रहा है। जैसे ये सब संकेत, ये जैसे ये सब कूल ऑफ होंगे, जैसे ये सब में थोड़ा सा भी profit बुकिंग या डाउनसाइड मूव देखने को मिलेगा तो Equity मार्केट्स सडन और शार्प रैली करेंगे। सबसे बड़ा संकेत है dollar इंडेक्स। dollar इंडेक्स पे क्लोजली वॉच रखें। dollar इंडेक्स में जैसे ही गिरावट आएगी, profit बुकिंग आएगी, तो सबसे पहला मूव Equity मार्केट्स में आएगा और अच्छी तेजी हमें Equity मार्केट्स में देखने को मिलेगी।
Sector specific, stock specific, banking sector में एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक अच्छे लग रहे हैं charts के ऊपर। इन स्टॉक्स में आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं, डिप्स में खरीदारी कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चल सकते हैं। आने वाले दो महीने, तीन महीने, चार महीने के लिए Cement Sector पे मजबूती है, Cement Sector में गिरावट में खरीदारी करें। अल्ट्राटेक, एसीसी, अंबुजा, इनके अंदर लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चल सकते हैं। पावर सेक्टर में यहां से मजबूती बनती हुई नजर आ रही है। पावर सेक्टर आज भी मजबूत है और यहां से थोड़ी सी मजबूती और देखने को मिल सकती है। कोल इंडिया, पावर ग्रिड, एनटीपीसी, इन स्टॉक्स पे नजर रखें, डिप्स में खरीदारी करें। ट्रेडिंग के लिए आपको फाइनेंशियल एडवाइजर से टच में रहना होगा, प्रॉपर रिसर्च एनालिस्ट से टच में रहना होगा और प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड लेने होंगे। ये लॉन्ग टर्म के लिए आप निवेश करके चल सकते हैं। अगर आपकी एवरेज करने की कैपेसिटी है तो ही आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करें। One time investment is not feasible in stock markets. Regularly invest करना जरूरी है, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना जरूरी है, एवरेजिंग करना जरूरी है, क्वालिटी स्टॉक्स को सिलेक्ट करना जरूरी है। आई थिंक आज की वीडियो में इतना ही। सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye, take care.